मुंबई अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट को रीडेवलप करने के लिए करीब 200 एकड़ भूमि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से जीवीके ग्रुप को दी गई थी। बताया जा रहा है कि इस दौरान बोगस कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया और करीब 800 करोड़ रुपए का इसमें घोटाला हुआ। वहीं मुंबई एयरपोर्ट घोटाला मामले में प्रवर्तन निदेशालय ने बड़ी कार्रवाई की है। बताया जा रहा है कि ED ने हैदराबाद और मुंबई में इस संबंध में छापेमारी की है। बता दें कि इस मामले में ED ने मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के तहत केस दर्ज किया था और यह मामला मुंबई अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट के रीडेवलपमेंट प्रोजेक्ट से जुड़ा हुआ है। खबरों के मुताबिक ED ने इस मामले में अब तक 9 केस दर्ज किए हैं, जिसके बाद अब मुंबई और हैदराबाद में भी छापेमारी की जा रही है। वहीं बताया जा रहा है कि जीवीके ग्रुप के चेयरमैन संजय रेड्डी के आवास पर भी छापेमारी की गई है। इसके अलावा इस ग्रुप से जुड़ी अन्य 9 कंपनियों पर भी छापेमारी की गई है। वहीं सीबीआई ने इस मामले में छापेमारी भी की थी और इस घोटाले के संबंध में जो जानकारी सामने आई है उससे ये पता चलता है कि साल 2006 में मुंबई अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट को रीडेवलपमेंट करने के लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया और जीवीके ग्रुप के तहत समझौता हुआ था। इस समझौते के तहत 50.5% हिस्सेदारी जीवीके के पास और 26% एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के पास थी और बाकी के परसेंटेज दूसरे कंपनियों के पास थी। वहीं नियम के मुताबिक कमाई का हिस्सा पहले एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के पास जाना था और बाद में जीवीके ग्रुप के पास। लेकिन आरोप है कि इस मामले में जीवीके ग्रुप और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अधिकारियों ने मिलकर एयरपोर्ट पर किए गए काम को कागजों में बढ़ा चढ़ाकर दिखाया, जबकि हकीकत में काम काफी कम किया गया था। इसके अलावा बिना किसी टेंडर के एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने 200 एकड़ जमीन रख रखाव के लिए दे दी और उस पर जो काम होना था उसमें भी फर्जीवाड़ा किया गया।